नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kisan Express में। किसान साथियों, पीछे हमने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर हमने बताया था कि जो आपका battery operated spray pump होता है, जो उसकी बैटरी होती है उसकी लाइफ आप किस प्रकार बढ़ा सकते हैं। उसके ऊपर एक हमारे किसान साथी हैं, उनका कमेंट आया था कि सर जो battery operated spray pump है उसकी बैटरी हम घर पर स्वयं किस प्रकार चेंज कर सकते हैं उसके बारे में बताएं। तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे जो आपका battery operated spray pump है उसकी बैटरी आप किस प्रकार चेंज कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
किसान साथियों, जो battery operated spray pump होता है उसकी बैटरी चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, उसके पीछे जो ये ढक्कन है, आपको ये जो ढक्कन है वो खोल लेना है। यहाँ पर कंपनी ने पेच दिए हुए हैं, कुछ इस प्रकार के जो पेच है इसमें आते हैं। सबसे पहले आपको ये जो पेच है वो खोल लेने हैं किसान साथियों। उसके बाद आप अगर इसका ढक्कन उतारते हो यहाँ से तो उसके अंदर का जो मैकेनिज्म है कुछ इस प्रकार का होता है। ये देखिए आप, कुछ इस प्रकार आप इसका ढक्कन उतार लें और उसके बाद आपको इसके अंदर एक ये मोटर दिखाई देगी और एक ये बैटरी 12 वोल्ट 8 एम्पेयर की। उसके बाद कुछ इसके अंदर आपको तारें दिखाई देंगी। ये इतना कुछ देखने के बाद आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आपको सिंपली जो आपकी बैटरी है आपको ये चेंज करनी है और इसके ऊपर ही फोकस आपको करना है। किसान साथियों, यहाँ पर कंपनी ने दो क्लिम्प दिए हुए हैं, आपको सिंपली इन जो ये क्लिम्प है ये खोल देने हैं। ये आप कुछ इस प्रकार जो आप अपने पेचकस की सहायता से बड़ी आसानी से ये जो क्लिम्प है इनको खोल सकते हैं। ये देखिए, इसके बाद आपको बड़े ध्यान से ये बैटरी जो है बाहर निकालनी है। किसान साथियों, ये देखिए, जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बताया था, इसके अंदर यहाँ जो थिम्बल नहीं लगे होते या फिर आप इसको नमी वाले स्थान पर रख देते हो जिसके कारण इसके अंदर कार्बन आ जाता है और आपकी बैटरी के अंदर चार्जर द्वारा पूरा करंट अंदर नहीं जाता और पूरा करंट वापस नहीं आता, जिसके कारण ये जो बैटरी है आपकी ख़राब हो जाती है। ये देखिए, इसके अंदर यहाँ कितना कार्बन लगा हुआ है। किसान साथियों, सबसे पहले आपको क्या करना है, कटर की सहायता से आपको इन दोनों तारों को बड़ी आसानी से बड़े आराम से काट देना है। ये देखिए, इसके अंदर जो इससे पहले जिसने भी इसके अंदर ये बैटरी लगाई थी, किसी मिस्त्री ने लगाई थी या कंपनी ने लगाई थी, यहाँ पर ये सोल्डरिंग की हुई है। हम यहाँ पर कभी भी सोल्डरिंग नहीं करेंगे। हम यहाँ पर सोल्डर की जगह ये पीतल के थिम्बल आते हैं, कुछ इस प्रकार के होते हैं, ये आप देख सकते हो। हम इनका उपयोग करेंगे क्योंकि इनके उपयोग द्वारा क्या होता है, आप बैटरी बड़ी आसानी से कभी भी निकाल सकते हैं स्वयं घर पर और कभी भी इसको लगा सकते हैं। कई बार क्या होता है, ये बैटरी हमें कुछ दूसरे कामों के लिए प्रयोग करनी पड़ती है। अगर हम इस प्रकार की इसके ऊपर सोल्डरिंग कर देते हैं तो हम इसे नहीं निकाल पाते। अगर हम थिम्बल का प्रयोग करते हैं तो हम इन्हें बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। किसान साथियों, इसके बाद ये जो दो तार थे, एक लाल रंग का और एक काले रंग का, इसके अंदर हमें ये थिम्बल लगाने हैं। उसके लिए आपको कटर की सहायता से सबसे पहले इन वायरों का जो ये प्लास्टिक का पार्ट है ये कुछ इस प्रकार निकाल लेना है। ठीक इसी प्रकार जो ये ब्लैक तार है इसका भी ये जो कवर है हम निकाल देंगे। उसके बाद किसान साथियों, इसको कुछ इस प्रकार आपको हाथ के अंदर होल्ड करना है और एक प्लास की सहायता से आपको सिंपली कुछ इस प्रकार ये आप बड़ी आसानी से अपने घर पर कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार ये जो तार है वो लगा देनी है। ये देखिए, बहुत ही आसान प्रोसीजर है। इसके अंदर अब ये एक जो थिम्बल है पीतल का ये लग चुका है। इसके ऊपर कभी भी जो आपका कार्बन है वो नहीं आएगा। किसान साथियों, ठीक इसी प्रकार इस दूसरे तार के अंदर भी आपको क्या करना है, ये जो पीतल का जो थिम्बल है वो कुछ इस प्रकार लगा देना है। ये देखिए, ये दोनों जो पीतल के थिम्बल हैं ये लग चुके हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको 12 वोल्ट 7 एम्पेयर की या 12 वोल्ट 8 एम्पेयर की किसी भी अच्छी कंपनी के, जिसके अंदर आप एमरोन के ले सकते हो, एक्साइड के ले सकते हो या फिर लुमिनस के ले सकते हो, एक बैटरी लेके आनी है आपको मार्केट से। अगर इस बैटरी की प्राइस की बात की जाए तो ये आपको 850 रुपये से लेकर 900 रुपये तक अच्छी कंपनी की ब्रांडेड बैटरी आसानी से मिल जाएगी। अगर आपको ये किसी स्प्रे पंप की दुकान पर ना मिले तो आप किसी भी कंप्यूटर शॉप पर आप जाकर ये बोल सकते हो कि मेरे को यूपीएस वाली बैटरी चाहिए, क्योंकि कंपनी इन बैटरियों का जो निर्माण है वो यूपीएस के लिए करती है। जो कंप्यूटर का यूपीएस होता है उसके अंदर सेम वोल्ट की जो और सेम एम्पेयर की जो बैटरी है लगती है। किसान साथियों, इसके बाद जिन तारों के अंदर हमने थिम्बल लगाए थे वो तार आपको सिंपली ब्लैक वाला ब्लैक के अंदर कुछ इस प्रकार डाल देना है और लाल वाला लाल के अंदर। ये देखिए, क्योंकि ये जो स्विच है ऑन था इसलिए मोटर चल पड़ी। ये देखिए, ये देखिए आप, ये मोटर चल पड़ी, इसका मतलब हमारे कनेक्शन सही है और जो हमारी बैटरी है वो प्रॉपर वे से काम कर रही है। किसान साथियों, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये जो थिम्बल हमने लगाए हैं उनका यही बेनिफिट है। अगर इन फ्यूचर आपको बैटरी चेंज करनी पड़ेगी या ये बैटरी निकालने के बाद आपको किसी और काम में प्रयोग करनी है तो आप सिंपली यहाँ से कुछ इस प्रकार इसको बड़ी आसानी से निकाल भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। उसके बाद किसान साथियों, आपको ये चेक करना है कि हमारे जो कनेक्शन है प्रॉपर वे से है या नहीं। यहाँ से जो आपकी मोटर ऑन हो रही है, इसका मतलब मोटर के कनेक्शन ओके है। उसके बाद हमें ये भी देखना होता है कि जो चार्जर है उसके कनेक्शन जो है ओके है या नहीं है। इसके लिए सिंपली आपको जो चार्जर वाला सॉकेट होता है उसके अंदर आपको एक बार चार्जर लगाकर ये चेक कर लेना है कि इसके अंदर ग्रीन लाइट आई है या नहीं आई। अगर ग्रीन लाइट आ जाती है तो जो बैटरी से इस सॉकेट के अंदर जो कनेक्शन है वो भी ओके है। किसान साथियों, कुछ इस प्रकार है आप अपने घर पर स्वयं जो आपकी battery operated spray pump है जो उसका जो बैटरी है वो चेंज कर सकते हैं। किसान साथियों, आशा करते हैं वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है इस वीडियो से संबंधित, बैटरी चेंज करने से संबंधित, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।